तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी कि कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपके किसी जानने वाले ने, आपके कस्टमर ने या जो आस पड़ोस में रहते हैं, उन्होंने आपसे केक मांगा, आपने बनाकर दिया, उन्होंने आपकी काफी तारीफ करी, केक बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है, लेकिन जब मौका आया उनके घर में किसी बड़े ओकेजन के लिए केक बनवाने का, तो उन्होंने आपसे नहीं बल्कि बेकरी में जाकर के केक लिया। किसी को सजेस्ट करना था आपके बारे में कि भाई ये केक बनाती है, उन्होंने आपका नाम सजेस्ट नहीं किया। तो आपको पता है ऐसा क्यों हुआ? कमी आपके काम में बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं आपका केक का टेस्ट अच्छा है और उन्होंने भी आपको बताया। तो कमी कहाँ रह गई? कमी रह गई फ्रेंड्स आपके काम को अपग्रेड करने में। आप अभी भी वही केक्स बना रहे हैं जिनसे अब पब्लिक जो है बोर हो चुकी है, भले ही वो कितने सुंदर हो, टेस्टी हो। आजकल का जमाना जो है ना वो शो ऑफ का है, मतलब हर आदमी अपने केक को इसलिए बनवाता है कुछ हद तक कि वो स्टेटस पर लगाएगा, सोशल मीडिया पर दिखाएगा कि मैंने अपने बर्थडे में ये केक बनवाया, इस थीम का बनवाया, मैंने अपनी एनिवर्सरी में इस तरीके का केक बनवाया। तो लोगों को टेस्ट नहीं दिखता फ्रेंड्स, उसकी लुक दिखती है और यहीं पर आप मात खा जाते हैं। तो इसमें हेल्प करेगा मेरा अपकमिंग 6 नवंबर से स्टार्ट होने वाला फॉन्डेंट का प्रीमियम कोर्स। ये फ्रेंड्स 15 दिन की एक वर्कशॉप है जो कि 6 नवंबर से स्टार्ट होगी और 6 क्लासेस मैं आपको फॉन्डेंट के ऊपर दूंगी और मुझे नहीं लगता इसके बाद आपको फॉन्डेंट में कभी भी कोई भी दिक्कत आने वाली है। आप में से बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं कि आज के जमाने के संग चलें, ट्रेंडिंग केक्स बनाएं, थीम केक्स बनाएं और बनाते भी हैं, लेकिन रिजल्ट क्या आता है? आप मार्केट से फॉन्डेंट लाते हैं, बनाते हैं, केक पर लगाते हैं, लेकिन वो बनाने के बीच में या बनाने के बाद मेल्ट होने लगता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा मेरा ये जो अपकमिंग कोर्स है। अब आप सोचेंगे कि इस कोर्स में होगा क्या-क्या, तो साइड में इसका मैंने सिलेबस दे दिया है। इसमें 6 क्लासेस होंगी फ्रेंड्स, जो हम 15 दिन में आराम से कवर करेंगे। कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे क्योंकि एक एक क्लास के बीच में एक एक गैप रखा गया है ताकि जब आप उसे try करें, कोई प्रॉब्लम आए तो मैं उसे दूर कर सकूं। यहाँ पर 6 क्लासेस हैं जिसमें पहली क्लास में सबसे पहले दिन मैं आपको सिखाऊंगी फॉन्डेंट को प्रोफेशनली फ्लेवर वाला जो फ्लेक्सिबल स्ट्रेचेबल मार्केट में मिलता है वो कैसे बनाया जाए। और कोई भी घर की चीजें हम यूज नहीं करेंगे कि घर में से ये ये ले लिया और बना लिया, क्योंकि प्रोफेशनली जो फॉन्डेंट होता है वो ऐसे नहीं बनता। इसके लिए कुछ चीजें हमें स्पेशल चाहिए होती है जिससे कि इसकी शेल्फ लाइफ भी एक साल की हो जाएगी। तो वो चीजें क्या होंगी सब कोर्स के दौरान आपको बताऊंगी और कहाँ मिलेंगी वो भी बताऊंगी ताकि आप बिना किसी प्रॉब्लम के उसे बना सके। मैं टोटली वेजिटेरियन हूँ फ्रेंड्स, तो सारी चीजें मेरी वेजिटेरियन ही होंगी, फॉन्डेंट भी वेजिटेरियन ही होगा। मार्केट में आपको पता भी नहीं होता कई बार तो फॉन्डेंट कौन सा लेना है कौन सा नहीं, बट मेरा फॉन्डेंट प्योरली वेजिटेरियन हो। इसी के साथ फ्रेंड्स इस चैप्टर में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि फॉन्डेंट क्या होता है और शुगर पेस्ट, गम पेस्ट क्या होता है। आप में से बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा और वो फॉन्डेंट शुगर पेस्ट को कुछ नहीं बल्कि एक ही चीज समझ करके अपने केक बनाते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, कहीं पर हमें फॉन्डेंट चाहिए होता है, कहीं पर कुछ और चीज बनाने के लिए हमें शुगर पेस्ट चाहिए होता है, तो वो दोनों ही चीजें कैसी बनाई जाती हैं, फॉन्डेंट भी और शुगर पेस्ट भी, दोनों ही मैं अपने फर्स्ट चैप्टर में आपको सिखाऊंगी, ताकि आपको मार्केट की किसी चीज की जरूरत ना पड़े और आप घर में ही शुगर पेस्ट, गम पेस्ट और फॉन्डेंट बना करके अपना काम कर सकें। पहला चैप्टर। दूसरे चैप्टर में फ्रेंड्स मैं फॉन्डेंट को कैसे कलर करना है, कैसे स्टोर करना है, कैसे उससे काम करना है, टूल्स के साथ भी बिना टूल्स के साथ भी वो बताऊंगी। कौन से टूल्स बहुत जरूरी हैं जो फॉन्डेंट से काम करने करते वक्त हमारे पास होने चाहिए, कौन से मैट्स, कौन सी चीजें, कौन सी टिप्स ट्रिक्स हमें पता होनी चाहिए ताकि हम फॉन्डेंट से काम कर सकें। देखिए, गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, हर तरीके के मौसम में फॉन्डेंट से काम करने का तरीका बदल जाता है, तो वो चीजें हमें पता होंगी तो हमारा काम कभी भी फेल नहीं होगा और बहुत ही अच्छा दिखेगा। मेरे बताए हुए फॉन्डेंट को आप आराम से सालों तक भी स्टोर कर सकते हैं, बस मेरा प्रोसीजर फॉलो करके। और ये बहुत ही फ्लेक्सिबल टेस्टी फॉन्डेंट होता है फ्रेंड्स। मार्केट के फॉन्डेंट तो आपने खाए होंगे, वो खाने में उतने अच्छे भी नहीं लगते, च्यूई होते हैं और लोगों को पसंद भी नहीं आते। बट मेरा फॉन्डेंट बना करके जब आप केक बनाएंगे और लोगों को देंगे तो उनको पता भी नहीं लगेगा कि ये फॉन्डेंट का केक है। इतना टेस्टी होगा, फ्लेवर वाला होगा कि क्रीम के केक के साथ आपके फॉन्डेंट के केक भी सेल होना स्टार्ट हो जाएंगे और आपके पास ऑर्डर्स की लाइन लग जाएगी। तो अपना काम अपग्रेड कीजिए, अपने ऑर्डर्स बढ़ाने हैं तो आज के जमाने के साथ मिल जाइए और इस कोर्स में ज्यादा से ज्यादा संख्या में ज्वाइन होकर के इसका फायदा उठाइए। इसी के साथ फ्रेंड्स, फॉन्डेंट से कैसे आप डिफरेंट टाइप्स के टॉपर्स बना सकते हैं, three D human beings, human figures, alphabets, letter, toys, animals, flowers, ये जो जितनी भी चीजें होती हैं जो हम थीम केक्स पर बनाते हैं वो सब भी टूल्स के साथ भी और बिना टूल्स के भी बनाना सिखाऊंगी ताकि हर कोई इन्हें आराम से बना सके। और इसमें कोई जरूरी नहीं है फ्रेंड्स कि आपकी ड्राइंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, बस आपको टेक्निक पता होगी तो आप हर चीज आसानी से बना लेंगे। साथ ही फ्रेंड्स, फॉन्डेंट के साथ जब आप काम करते हैं ना तो आपका जो केक बेस होता है वो भी कुछ अलग तरीके से बनता है। फॉन्डेंट के केक के स्पॉन्ज और आइसिंग वैसी नहीं होती जो हम क्रीम के केक्स में करती हैं, तो वो कैसे बनते हैं फ्रॉम स्क्रैच, फ्रॉम प्रीमिक्स, वो भी सिखाऊंगी। उनकी आइसिंग किस क्रीम से होती है, कैसे की जाती है, वो भी दिखाऊंगी, सब सिखाऊंगी। एंड साथ में फ्रेंड्स हम एक सेमी फॉन्डेंट थीम केक भी डेकोरेट करना सीखेंगे, जिसमें हम स्पॉन्ज भी बनाएंगे, उसको क्रीम से रेडी करके फॉन्डेंट के टॉपर्स से कैसे डेकोरेशन की जाती है कि फॉन्डेंट मेल्ट ना हो, आराम से लंबे समय तक भी एज इट इज रहे, वो सिखाऊंगी। और एक फुल फॉन्डेंट केक डेकोरेशन होगी जिसमें हम केक स्पॉन्ज भी बनाएंगे, उसको कैसे रेडी करना है, कैसे फॉन्डेंट से उसे कवर करके फॉन्डेंट से ही उसकी डेकोरेशन करनी है, वो सारी टिप्स और ट्रिक्स के साथ मेथड बताऊंगी ताकि आप कोई भी थीम केक हो, कोई भी कस्टमाइजेशन हो केक में, आराम से उस ऑर्डर को पूरा कर सके। एंड फाइनली फ्रेंड्स, जब फॉन्डेंट का हम काम करते हैं ना, फॉन्डेंट के केक्स बना लेते हैं, तो कई बार फॉन्डेंट का जो वेट होता है केक का या तो ओवर हो जाता है, अंडर तो शायद नहीं रहता क्योंकि हम लोग इतनी चीजें उस पर लगा देते हैं कि वो ओवर वेट हो जाता है। तो कैसे फॉन्डेंट के केक्स में मेजरमेंट लेना है वो भी बताऊंगी।
फॉन्डेंट के केक बना करके कहाँ स्टोर करना है कि वो मेल्ट ना हो, सेफ हो, फॉन्डेंट का मेजरमेंट कैसे लेना है, फॉन्डेंट के केक्स को बनाकर डिलीवर कैसे करना है अपने कस्टमर तक, वो भी बताऊंगी। तो इतनी सारी चीजें फ्रेंड्स हम इस कोर्स में कवर करने वाले हैं। और साथ में अगर आप नॉर्मल घर में ही सीखना चाहते हैं, होम बेकर नहीं है कि भाई मैं भी फोंडेंट बनाकर रख लूं और कभी केक बनाने का मन हो तो बना दूं अपने बच्चों बच्चों के बर्थडे पर, तो मैं आपको 250 ग्राम, 500 ग्राम, एक किलो फॉन्डेंट कैसे बनाया जाता है, कैसे मेजरमेंट लेना है, वो भी बताऊंगी। तो इतनी सारी चीजों के साथ फ्रेंड्स हमारा ये जो कोर्स आ रहा है, ये बहुत महंगी महंगी क्लासेस में लोग सिखाते हैं, कुछ लोग अफोर्ड भी नहीं कर पाते कि एक सिंपल सी चीज के लिए इतना पैसा खर्च करना थोड़ा ठीक नहीं लगता, हर किसी के पास नहीं होता उतना टाइम ना उतना मैनेज करने का तरीका, बट मैं आपको अफोर्डेबल फी में इसे सिखा दूंगी। इस पूरे कोर्स की फीस केवल और केवल फाइव नाइनटी नाइन रुपीज है फ्रेंड्स, और इसको करने के बाद कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं आएगी। और हाँ, जो ये क्लासेस मैं आपको दूंगी वो रिकॉर्डेड होंगी, मतलब अगर आप बिजी हैं, वर्किंग हैं, तो भी आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आपके पास जब टाइम हो आप देख सकते हैं, लाइफ टाइम एक्सेस के साथ आपको ये सारी क्लासेस मिलने वाली हैं। तो इतनी फैसिलिटी फ्रेंड्स मुझे नहीं लगता सुन करके कोई रुक पाएगा और तुरंत ही इसको बुक करने के लिए भागेगा। तो आपके काम को मैं आसान कर देती हूँ। स्क्रीन पर जो मैंने नंबर दिया आप उस पर मुझे व्हाट्सएप मैसेज कीजिए। वैसे तो सारी डिटेल जानकारी मैंने इस वीडियो में आपको दे दी है, बट स्टिल कोई डाउट हो तो आप मुझे इस नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं वहां पर भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। और फी पर पे करने के लिए आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम जैसे भी चाहें, जिस नंबर से चाहें पेमेंट कर सकते हैं। बस अपना नंबर बता दीजिएगा जिसको मुझे क्लास में ऐड करना हो। तो आई होप सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और काफी दिनों से जो वेट चल रहा था लोगों का कि मैम फॉन्डेंट को लेकर के कोर्स लाइए, वो भी पूरा हो गया होगा। पंद्रह दिन आप मुझे दीजिए और मैं आपको स्पेशल प्रोफेशनल फॉन्डेंट के कस्टमाइज थीम केक्स के बारे में एक्सपर्ट बना दूंगी। और तो चलिए फ्रेंड्स, सारी जानकारी फॉन्डेंट के कोर्स से रिलेटेड मैंने दे दी है। टाइम अभी थोड़ा है, आप आराम से अपनी सीट बुक करा सकते हैं, बट लेट मत कीजिएगा क्योंकि ऐसे कोर्सेज की जो सीट है वो जल्दी फिल होती है और मैं तो वेट क्यों करना, क्यों बाद में कोर्स को ज्वाइन करना। आप अभी के अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर मैसेज करके अपनी सीट आज ही बुक करा लीजिए। पांच नवंबर को हमारी डेमो क्लास होगी, तो रिक्वेस्ट है उससे पहले ही सब अपनी सीट बुक करा लें। तो इस वीडियो को फ्रेंड्स लाइक तो कीजिएगा ही, साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि आप जैसे जो और लोग हैं वो भी इसके बारे में जान पाएं और इस कोर्स में जुड़ करके वो भी फायदा उठा पाएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसी तरीके से हम फिर मिलेंगे या तो अपने कोर्स में या तो अपने रोजाना के यूट्यूब वीडियोज में। तब तक के लिए bye bye, keep trying and keep baking.